जय श्री श्याम दोस्तों, मैं पिंकी कुमावत स्वागत करती हूँ आपका मेरे किचन में। रक्षाबंधन आने ही वाला है तो आप सभी को रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ रेस्टोरेंट या ढाबे से भी बढ़िया मटर पनीर की रेसिपी। मटर पनीर एक ऐसी डिश है जो सभी को बहुत पसंद आती है, तो क्यों ना इस राखी पर आप मटर पनीर की सब्ज़ी घर पर ही बनाएँ, वो भी रेस्टोरेंट और ढाबे से भी बढ़िया। तो चलिए आज की टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे। तेल की जगह आप घी या बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। फिर ये जो पनीर के क्यूब्स हैं उसे फ्राई करेंगे। मैंने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर का यूज़ किया है। आप चाहें तो पनीर को बिना फ्राई करे भी सब्जी में डाल सकते हैं, पर पनीर को फ्राई करने से इस सब्जी का टेस्ट और बढ़ जाएगा। इसे मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक शैलो फ्राई करेंगे। हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक पनीर का कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। इसे ज़्यादा नहीं हिलाना है। पनीर सॉफ्ट होता है और ज़्यादा हिलाने से वो टूट जाएगा। पनीर हमारा फ्राई हो चुका है। गैस को ऑफ कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे गुनगुने पानी में रखूँगी। गुनगुने पानी में एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। इसके बाद फ्राई किया हुआ पनीर डालेंगे। अब इसे साइड में रख देंगे और सेम इसी कढ़ाई में दो मीडियम साइज के प्याज को काट कर डाल देंगे और इसे हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तीन मिनट हो चुके हैं, प्याज थोड़ा सा फ्राई हो गया है। इसके बाद इसमें 10 से 12 लहसुन की कली, दो इंच अदरक कटी हुई और दो हरी मिर्च डाल देंगे और इसे भी प्याज के साथ मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। तीन मिनट के बाद प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च हल्के से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें चार मीडियम साइज के टमाटर को काट कर डाल देंगे। अब इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी से कुक हो जाएँगे। मिक्स कर ले इसे भी। लास्ट में इसे ढक कर छः से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक करेंगे। सात मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाया मैंने। तो आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। गैस ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही ठंडा हो जाएगा हम इसे ब्लेंडिंग जार में डालकर एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो मैंने इसे ब्लेंडिंग जार में डाल दिया है। जार का ढक्कन लगा दें। इसका पेस्ट बनाने के लिए हम पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमारा पेस्ट रेडी है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो गैस ऑन करके कढ़ाई में चार बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल गरम होने पर इसमें दो सूखी लाल मिर्च, दो तेज पत्ता, तीन लौंग, एक बड़ी इलायची, एक इंच दालचीनी डाल देंगे। यहाँ पर तेल गरम हो चुका है, ये सारे सूखे मसाले डाल देंगे।
इसी के साथ इसमें एक छोटा चम्मच जीरा और एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डाल देंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें जो हमने पेस्ट रेडी किया था वो डाल देंगे। मिला लें इसे। इसके बाद जार में जो भी पेस्ट लगा हुआ है उसमें थोड़ा सा पानी डालकर वो भी इसमें डाल देंगे। तो मैंने यहाँ लगभग एक चौथाई कप पानी का यूज़ किया है। मिला लें इसे। मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। अब इसे ढककर लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट तक पका लेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसमें मसाले डालेंगे। डेढ़ छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और एक छोटा चम्मच रोस्ट किया हुआ कसूरी मेथी डाल देंगे। अच्छे से मिला ले। ग्रेवी का टेस्ट और बढ़ाने के लिए मैं इसमें दो बड़े चम्मच फ्रेश मलाई डाल दूँगी। अच्छे से मलाई को ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर घर की मलाई यूज़ करी है। अब इसे ढक कर लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाया मैंने। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मसालों के किनारों पर ऐसे तेल निकलने लग गया है। इसका मतलब है मसाला अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम इसमें एक कप मटर डाल देंगे। तो मैंने यहाँ फ्रोज़न मटर लिया है। अगर आप फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं, पहले आप उसे एक मिनट के लिए पानी में उबाल लें, उसके बाद ग्रेवी में डालें। इसके बाद इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे। अभी हम पनीर नहीं डालेंगे। ग्रेवी अच्छे से कुक हो जाएगी, तब हम पनीर ऐड करेंगे। इसे ढक कर लो फ्लेम पर 10 मिनट तक कुक करेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, हमारी ग्रेवी अच्छे से कुक हो चुकी है। अब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। पहले हमने मसालों को अच्छे से भुना, इसकी ग्रेवी को अच्छे से पकाया। अब हम इसमें पनीर डालकर उसे भी 8 से 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएँगे। मैं इसे ढक कर लो फ्लेम पर 8 से 10 मिनट तक कुक करूँगी। लो फ्लेम पर इसे 8 से 10 मिनट पका लिया है। आप देख सकते हैं ग्रेवी अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है। अब लास्ट में इसमें फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। एक और स्पेशल चीज़ डालूँगी जिससे इस सब्ज़ी का टेस्ट और बढ़ जाएगा। हम इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढक कर एक मिनट तक और पका लेंगे। तो ये हमारी गर्मा गर्म मटर पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। बनी है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट और ढाबे से भी बढ़िया। तो इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। आप मटर पनीर को प्लेन रोटी, नान, पराठा, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो इस राखी पर बनाए मटर पनीर की ये सब्ज़ी और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।